टीवी नस्रे में काम कर रही कई सारे आक्ट्रोसेज अपने जोरदार आक्टिंग के चलते तो दर्शकों के दलों को लुभा रही है साथ है अपनी खुबसूरती से आप ये हर किसी को यूँ दिवाना बना रही है कि लोग तो अपनी नजरे उनहीं पर गड़ाए हुए है लेकिन दोस्तों आप उन खुबसूरत टीवी अक्ट्रेसेज की प्रोफेशनल लाइफ से तो अच्छे से वाकिफ हैं पर क्या आप उनके रिया लाइफ सासुर के बारे में जानते हैं कि उन्होंने किस से शादिकर के घर बसाया है और ये किनके घर की बहु बनी है अगर नहीं तो आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको टॉप फाइव एक्ट्रेसेस के रिया लाइफ सास ससूर से रूबरू कराएंगे जिन से मिलकर आप भी खुश हो जाएंगे तो फिर आईए मिलते हैं उन सब ही से 14 दिसंबर को अपने लॉंग टाइम लवर विकी जैन की नई नवेली दुलहन बनी आक्ट्रस अंकिता लोखंडे की रिया लाइफ सास का नाम रंजना जैन है और ससूर का नाम विनोत कुमार जैन है जिनकी ये दिल से इज़त करती है और वो भी ने अपनी बेटी की तरहा प्यार देते है वही इन दिनों कुमकुम भाग्य सीरियल में नजर आ रही प्राची और मुगदा चाफेकर के शादे टीवी आक्टर रवेश देशाई से हुई है जिनके माता पिता यानि की आक्ट्रस के साससुर के बारे में कोई भी जानकारी इंटरनेट पर मौजूद नहीं है इन दिनों अपनी पहली प्रेगनेंसी के चलते लाइम लाइट का हिस्सा बनी आक्टरस क्रितिका सेंगर के शादी बॉलिवूड अभिनेता निके तंधीर से हुई है जिनके माता पिता यानि के इनके साससुर का नाम पंकस धीर और अनिता धीर है जो अपनी इकलौती बहु क्रितिका से बहुत प्यार करते हैं और उन्हें अपने बेटी की तरहा मान कर उनका काफी अच्छी से खयाल रखते हैं अपनी नई नई शादी को लेकर सुर्क्यों में आई एक्ट्रिस अश्वरिया शर्मा अखिरकार अपने लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड नील भट के घर की बहु बन गई है जिनके माता पिता का नाम लायर हिमानशु और सुनीता भट है जो अपनी बहु ऐश्वरिया शर्मा से काफी अच्छा रिष्टा कायम रखते हैं और इन्हीं जाद से जादा खुश रखने की कोशिश करते हैं नमबर फाइव शिवांगे जोशी ये रिष्टा क्या कहलाता है शो के ऑन स्क्रिन पर भले ही शिवांगे जोशी का अधर्स बहु नजर आई थी और आज बाली का वधु टू में नजर आ रही है मगर रियल लाइफ में इनकी अभिशादी नहीं हुई है इसलिए इनकी कोई रियल लाइफ सा ससूर नहीं है तो दोस्तों आपको इन खुबसूरत एक्ट्रेसेस में से किसके रियल लाइफ सा ससूर से मिलकर अच्छा लगा आप हमें उस एक्ट्रेस का नाम कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं साथ ही ऐसे ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें